हेलो दोस्तों मेरा नामे गोतम और आप देख रहे हैं यूलैक लेक्टोनिक्स और दोस्तों यहाँ पर मेरे पास एक रेडियो आया है जो कि स्पीकर ने प्रोलम रहता तो यहाँ पर एक LED दिया गया रहता है उसमें भी सप्लाई आना चाहिए जो कि ऐसा कुछ इसमें नहीं हो रहा है और यहाँ पर देखें कि यह स्वीच है सेलेक्टर स्वीच जिससे आप रेडियो और USB के आप्शन को यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हो लेकिन यहाँ पर यह ओनी नहीं हो रहा कि यह कुछ काम करें तो बहुत लोग ऐसे कमेंट भी करते रहते कि रेडियो का तो जमाना चला गया है बट आप रेडियो रिपेर कर रहे हो तो दोस्तो ऐसा नहीं है रेडियो का जमाना भले ही चला गया हो लेकिन अभी ऐसे लोग और बरा से बरा electronics समाना आएगा उसको मैं repair कुड़ूंगा तो आए ज्यादा देर ना करते हुए इसको हम खोल लेते हैं यहां पर मैंने इसको खोल लिया है और यह antenna को वायर है जिसको मैं यहां से हटा दिया है क्योंकि यहां पर अगर हम इसको ऐसे रखते हैं तो यह cover जो है नीचे नहीं जाएगा इसका कारण ही क्या होगा कि हम अच्छे से repair नहीं कर पाएंगे तो यहां पर हटा दिंगे तो यह बिल्गुल थरीका से open हो जाएगा और इसमें जो बैटरी लगा हुआ है हमें उसको चेक करना है कि यह चार्ज है कि नहीं है अगर चार्ज नहीं है तो आप इस बैटरी को भी लगा के इसको यूज में ले सकते हो चेक करने के लिए मल्टिमीटर को DC बाले पर पॉइंट करना है 20 पे क्योंकि इसमें ज्यादा वोल्ट नहीं आता है 3-4 वोल्ट आ जाता है और यहां पर जो बैटरी लगा हो है उसको हम चेक करेंगे तो यह लगवाग 4 वोल्ट चार्ज है यह 4 वोल्ट आ रहा है और यहां पर जो यह दो टरिमिनल होते हैं बैटरी का उसको भी मैं चेक कर लेता हूँ यहां तक मेरा सप्लाई ओके है उसके बाद यह जो सप्लाई है यह डिरेक्ट प्टेंस्व मीटर पर जागा जो स्विच की थरू काम करता है तो आई एम इसको खोल कर अंदर दिखाते हैं की किस परकार से इसका सप्लाई का बाब गैर आता है थेखित supply को मैं हमें find करना है कि board तक हमारा supply आ रहा है कि नहीं आ रहा है देखिए इसको मैंने खोल लिया है और हमें ये चेक करना है पहले कि यहां पे जो यह radio है इसको on कर देना है और उसके बाद यह जो red वाला wire आ रहा है यह direct PCB पे जाता है जो कि plus supply है और यहाँ पे आप देखेंगे कि जो minus वाला supply आता है यहाँ से इस बैटरी वाले point से यह पहले switch में आ रहा है ठिक यहाँ पे देखिए यहाँ पे supply आ रहा है और यहाँ पे नहीं आ रहा है तो देखिए यह जो supply यहाँ पे आता है switch पे तो इसका एक और terminal होता है जो यहाँ पे bolt store नहीं कर रहा है इससे पहले कर रहा है लेकिन यहाँ पे यह नहीं कर रहा है मैं आपको pass में लाकर देखा देता हुआ हूं कि देखें दोस्तों यहां पर यह जो हमारा स्वीच होता है इसमें दो टर्रीगिनल होते हैं इसके टॉप पर यह सब्सक्राइब यहां पर दिखा देता हूं यह जो सप्लाई है सिर्फ इसी पॉइंट पर आ रहा है इससे आगे नहीं आ रहा है और करने पर भी तो यहां पर जो मारा स्वीच है यह हो सकता है खराब हो तो इसको हम किस प्रकार से चेक करेंगे तो सिंप्ली आपको चिम्टी लेना है और इसको आपस में स्वीच जो हमारा इस वोल्यों में होता है यह खराब है तो यहां पर जो यह पोटेंसिव मीटर है और इसमें जो लगे स्वीच होते हैं यह हमारा खराब हो गया है इसके वजह से यह आन नहीं हो रहा है तो यहां पर सिंप्ली हम क्या करेंगे कि इसको चेंज कर देंगे और इसमें जो हम चेंज करेंगे तो आपको दोकान पर यह कुछ इस प्रकार का यह जो प्रटेंसिमीटर होता है यह मिल जाएगा तो उपर में जो दो पॉइंट होते हैं यह स्वीच ही होता है जिसे हम यह यहां से on और off कर सकते हैं तो simply हम क्या करेंगे दोस्तों कि यहां पर हम फटा-फट से इसको replace कर देंगे और उसके बाद मैं आपको दिखाता हूं कि यह problem हमारा solve हो जाएगा तो दोस्तों मैंने यहां पर यह जो पुराने वाले potentiometer है इसका वायर मैंने नए वाले potentiometer में मैंने लगा दिया है और लेकिए अब हमारा चालू हो जा रहा है हमारा जो problem था यहां पर पहले वाला potentiometer लगा हुआ था इसमें switch जो उपर लगा होता है यह खराब हो गया था इसके वज़े से on नहीं हो रहा था तो यहां पर मैंने दूसरा potentiometer लगा दिया है तो यह हमारा काम करने लगा है तो आईए हम फटा-फट से पुराने वाले को हटा कर और यह जो मैंने चेंज किया है इसको मैं यहां पर लगा के इसको पुड़ा fix करके फिर मैं आपको दिखाता हूँ यहां पर दोस्तों कि यह जो potentiometer का लेग होता है नए बाले में काफी बड़ा होता है तो आप यहां पर देखिए कि इसके according यहां पर आप size को मादते हुए इसको cut कर सकते हैं यहां से यहां पर मैंने cut कर दिया और यह दोनों बराबर में आ गया है और यहां पर मैं इसको लगा लेता हूँ फिर यहां पर आपने देखा कि यह जो हमारा रिडियो है बिल्कुल तरीका से और यह जो हमारे रिडियो है वर्क करने लगा है तो इस परकार से दोस्ता अगर आपके पास भी डिडियो है अगर इस तरकार का प्रोल्म आ रहा है तो आप step by step इसको repair कर सकते हो जिस परकार से मैंने आपको repair करके दिखाया है तो दोस्तों हमारा वीडियो कैसा लगा तो प्रीज लाइक करें, share करें और हमारे YouTube टेनल को subscribe करें वीडियो देखने के लिए धन्नेवाद आप का दिन सुभ हो और हाँ दोस्तों आप जाते जाते ये comment जरूर करते जाएं कि आप में से कौन-कौन से अभी तेक रेडियो को सुन रहे हैं और आप कहां से सुन रहे हैं ये भी आप मुझे comment करके बता दे जैसे आप लोग अगर मुंबई से हो तो मुंबई hashtag करके बता सकते हो ताकि मुझे पता चल सकेगा कि हाँ अभी भी लोग जो है किस जगा से रेडियो सुनना पसंद करते हैं तो आप comment करना ना भूले